हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। आज मैं methi ki chai बना रही हूँ, जो कि हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है, क्योंकि दूध और मेथी को यदि हम एक साथ खाते हैं तो खाते हैं या पीते हैं तो उससे हमको कई ज़्यादा जो है फ़ायदे मिलते हैं। वो आगे मैं आपको वीडियो में बताऊंगी। मेथी में कई ज़्यादा पोषक तत्व होते हैं, वहीं दूध को तो सर्वहार माना ही गया है, तो दोनों को हम यदि एक साथ पीते हैं तो कई सारी बीमारियों में हमारे को बीमारियों से ये बचाते हैं, हमारे पाचन को ठीक करते हैं, ब्लड शुगर हो रहा है किसी को वो भी ठीक होता है, सूजन ठीक होता है, और भी कई ज़्यादा इसके फ़ायदे हैं, तो आगे आपको वीडियो में बताऊँगी मैं। चलो बनाना शुरू करते हैं। मैंने आधा पानी और आधा दूध ले लिया है। आप अपने अकॉर्डिंग थोड़ा सा अधिक भी कर सकते हो दूध को और पानी को भी अधिक कर सकते हो, जैसा आपको पसंद है वैसा आप बनाइए। जिस तरह से चाय के लिए आप दूध और पानी एक साथ करते हो उसी तरह आप बनाएं। तो दोनों को बराबर ले लिया है। इसमें काली मिर्ची का पाउडर मैंने डाल दिया है, काली मिर्ची को पीस के। और इधर मैं भून लूँगी अपनी मेथी। मेथी अभी मैं अंदाज़ से थोड़ा अधिक ही भून ले रही हूँ। उसके बाद मैं जब दो कप चाय क्योंकि मैं बना रही हूँ तो कितनी मेथी डालूँगी मैं बाद में आपको बताती हूँ। तो इसकी धीमी आंच में हम भुनेंगे। धीमी आंच में भूनना ज़रूरी है, नहीं तो यदि हम तेज़ आंच में भुनेंगे तो ये बाहर से जल जाएंगे और अंदर तक इसका इसलिए भुनेंगे नहीं। इसलिए आंच को बिल्कुल धीमे में रखिए और इसको लगातार चलाते हुए इसको भुनें। भुनी हुई मेथी के भी को भी यदि हम शहद के साथ खाते हैं तो इसके हमको काफ़ी ज़्यादा हमारे हेल्थ के लिए ये फ़ायदेमंद मानी जाती है। आप सर्च करके पता लगा सकते हो। तो मेथी को भून के हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मैं धागे वाली मिश्री डाल रही हूँ। हमारा दूध बॉईल हो चुका है, दूध और पानी। तो इसको धागे वाली मिश्री को डाल के मैं अपनी फ्लेम को कर दूँगी कम, सबसे धीमे में इसको रखूँगी और इसे पकने देते हैं। उधर हमारी जो मेथी है उसे देख लेते हैं, वो भी थोड़ा सा और अधिक जो है भुन गई है पहले की अपेक्षा। मेथी और दूध को एक साथ खाने के काफ़ी ज़्यादा जो है फ़ायदे हैं। मेथी में प्रोटीन होता है, fat, carbohydrate, calcium, iron, folic acid, vitamin A, B, C, manganese, magnesium, potassium, copper, zinc और फाइबर जैसे इसमें कई सारे पोषक तत्व होते हैं। वहीं दूध को तो सर्वहार माना ही गया है, तो दोनों को यदि हम एक साथ पीते हैं तो ये हमारे को कई सारी बीमारियों से भी बचाते हैं। मेथी और दूध को एक साथ खाने से जो है कोलेस्ट्रॉल को कम करती है ये मेथी, ब्लड प्रेशर कम होता है, कंट्रोल में रहता है जिसको हाई ब्लड प्रेशर रहता है। तो मैं देखिए मेथी को हमें इतना भूनना है, अभी ये जलने से पहले वाली स्टेज है इसकी। इतना भून के हम दो कप चाय है तो मैं कितनी मेथी डाल रही हूँ, एक चम्मच मैंने डाल दिया है और ये दो चम्मच डाल दिया है। बस दो चम्मच हम मेथी डालेंगे इसमें दो कप चाय में। तो इसको अब हम लो फ्लेम पर इसको पकने देते हैं।
इसको पकने के बाद हम इसमें आधा चम्मच जो है चाय पत्ती भी डालेंगे। तो पहले पकने देते हैं, उसके बाद हम चाय पत्ती डालेंगे। तो मैं आपको बता रही थी कि इसको methi ki chai को पीने के क्या-क्या फ़ायदे हैं। ये इससे methi ki chai यदि हम पीते हैं तो हमारी पाचन संबंधी जितनी भी परेशानियां हैं वो सारी जो है दूर हो जाती हैं। हड्डियों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है, क्योंकि मेथी और दूध दोनों में कैल्शियम पाया जाता है। इसमें फास्फोरस होता है, विटामिन डी पाया जाता है, जिससे कि हड्डियाँ मजबूत होती हैं। और हाई ब्लड प्रेशर के लिए तो ये फ़ायदेमंद है ही, क्योंकि कोलेस्ट्रॉल को ये कम करता है। सर्दी खांसी खांसी में जो है ये फ़ायदेमंद होती है चाय। और इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होती हैं, एंटी कैंसर प्रॉपर्टी होती हैं। ये सूजन को कम करती है। बालों के लिए हमारे काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है, क्योंकि प्रोटीन होता है इसमें। स्किन के लिए, स्किन की में ग्लो लाती है मेथी। तो ये सारी चीज़ें जो हैं इसमें होती हैं, इसलिए ये हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इंसुलिन का निर्माण करती है, इसलिए ब्लड शुगर जो है वालों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद मानी जाती है। तो बहुत ज़्यादा इसके फ़ायदे हैं, नुकसान नहीं है इसके। गर्मी में थोड़ा सा, क्योंकि गर्म तासीर की होती है, तो गर्मियों में आप थोड़ा सा इसको कम पिएँ, एक बार पिएँ, सुबह को पी लें खाली पेट, और सर्दियों में दो या तीन टाइम इसको आप पी सकते हो। तो मेरी तरह से ही बना के पिएँ, क्योंकि मैंने इसमें चीनी का इस्तेमाल नहीं किया है। देसी खांड डाल सकते हो आप, मैंने धागे वाली मिश्री डाली है। तो चीनी, क्योंकि हमारे को हम कुछ भी अच्छा बनाएँ तो चाय, तो उसमें चीनी जो है डालते हैं तो वो हमको नुकसान पहुंचाती है, तो इसलिए जो है चीनी अवॉइड करें आप लोग भी। तो इस तरह से देखिए मैंने इसमें काफ़ी काफ़ी कम चाय पत्ती डाली है, मैंने सिर्फ आधी चम्मच चाय पत्ती डाली है और बाकी मेथी है। तो इस तरह से ये काफ़ी टेस्टी और काफ़ी हेल्दी ये चाय जो है बन के तैयार है। आप भी इस तरह से बनाएं और कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपकी जो है चाय कैसी बनी, आपको ये अच्छी लगी या नहीं लगी ये रेसिपी। यदि अच्छी लगती है तो औरों के साथ भी आप शेयर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thanks for watching.